youtube thumbnail तो एडिट करना आ गया, लेकिन youtube thumbnail में जितने भी मटेरियल्स यूज होते हैं गाइस, वो सारे मटेरियल्स हम लोग कहाँ से डाउनलोड करें ताकि हम लोग अभी जो thumbnail है वो देखने में एकदम प्रोफेशनल की तरह लगे या फिर देखने में एकदम Manoj dey के जैसा लगे। Manoj dey अपने thumbnail में जितने भी मटेरियल्स यूज करते हैं, चाहे जितने भी पीएनजीज का वो यूज़ करते हैं अपने thumbnail में, वो सारे पीएनजीज हम लोग कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं गाइस, ताकि हम लोग भी अपने thumbnail को एकदम प्रोफेशनल की तरह बना पाए या फिर एकदम बड़े क्रिएटर के जैसा लुक दे पाए अपने thumbnail को, ठीक है। सो अगर आप लोग को ये जानना है कि अपने thumbnail को एक बड़े क्रिएटर के जैसा लुक हम लोग कैसे दे सकते हैं या फिर एक बड़े क्रिएटर के जैसा अपने thumbnail को कैसे क्रिएट कर सकते हैं या फिर अपने thumbnail में बड़े क्रिएटर जो पीएनजीज यूज करते हैं वो पीएनजीज हम लोग अपने thumbnail में कैसे लगा सकते हैं, तो बिना स्किप के वीडियो को फुल वॉच कर लेना गाइस। एंड चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना गाइस। चलिए बिना देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं गाइस। सो गाइस, एक thumbnail को पूरा अच्छा सा लुक देने के लिए या फिर एक thumbnail को पूरा अच्छा सा क्रिएट करने के लिए जितने भी मटेरियल या फिर जितने भी पीएनजीज का यूज होता है वो सारे मटेरियल और पीएनजीज मैंने अपने टेलीग्राम चैनल पे दे रखा है। तो आप लोग मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करके वहां से मटेरियल या फिर पीएनजी को डाउनलोड कर सकते हो एंड आप लोग भी अपने thumbnail में उन सारे पीएनजीज का यूज कर सकते हो जो भी बड़े क्रिएटर करते हैं, ठीक है। एंड टेलीग्राम चैनल का लिंक आप लोग को मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा गाइस, तो वहां से जाकर आप लोग सारे पीएनजीज को डाउनलोड कर सकते हो। लेकिन गाइस, क्या आप लोग के thumbnail में इतना ही पीएनजीज काफी एडिट करने के लिए? मैं बता दूं नहीं गाइस। तो मैं आप लोग को बता दूं गाइस कि आप लोग को एक अच्छा सा thumbnail क्रिएट करने के लिए जितना पीएनजी मैंने अपने टेलीग्राम चैनल पे दिया है वो कुछ भी नहीं है गाइस, ठीक है। एक अच्छा सा thumbnail क्रिएट करने के लिए आप लोग को डिफरेंट डिफरेंट टाइप का पीएनजीज का जरूरत पड़ता है गाइस। क्यों? क्योंकि आप लोग डेली रेगुलर जैसे काम करते हो तो आप लोग रेगुलर अलग अलग टॉपिक्स पे वीडियोस बनाते हो, तो आप लोग को अलग अलग टाइप का भी पीएनजीज का जरूरत पड़ेगा, ठीक है। लेकिन सारे पीएनजीज तो मैंने आप लोगों को नहीं दिए हैं, लेकिन सारे पीएनजीज आप लोग कैसे डाउनलोड कर सकते हो ये चीज मैं आप लोग को बता सकता हूँ गाइस, ठीक है। तो सबसे पहले आप लोग को अपने फोन में गूगल ब्राउजर को ओपन करना है, ठीक है। गूगल ब्राउजर को ओपन करने के साथ ही साथ यहाँ पे आप लोग को वो सारे पीएनजीज मिलेंगे जो बड़े यूट्यूबर अपने thumbnail में यूज करते हैं, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पे आपको लिखना है फायर, ठीक है, फायर पीएनजी। एंड जैसे यहाँ पे आप लोग फायर पीएनजी लिखोगे तो यहाँ पे आप लोग के सामने ही आ जाएगा फायर पीएनजी, ठीक है। एंड इस टाइप का पीएनजी Manoj dey के किसी ना किसी thumbnail में आपने देखा ही होगा, इस टाइप के फायर वाले पीएनजी वो यूज करते हैं, ठीक है। तो आप लोग को इसे अपने thumbnail में यूज़ कैसे करना मैं आप लोगों को बता देता हूँ। अगर आप लोगों को thumbnail क्रिएट करना आता है तो ठीक है, तो आप लोग इजीली यूज़ कर पाओगे। लेकिन अगर आप लोगों को thumbnail क्रिएट ही नहीं करना आता है तो पहले thumbnail क्रिएट करना सीख लो गाइस, तभी आप लोग समझ पाओगे कि पीएनजीज को आखिर यूज़ कैसे करेंगे thumbnail में, ठीक है। तो सबसे पहले गाइस इस वाले इमेज को आपको डाउनलोड कर लेना है, ठीक है, जो आप लोग को स्क्रीन में दिख रहा है। एंड जो फायर अभी आप लोगों ने डाउनलोड किया ये इमेज है गाइस, फायर का इमेज है, ठीक है। इसे आप लोग को सबसे पहले पीएनजी में कन्वर्ट करना होगा, तभी आप लोग अपने thumbnail में इसे यूज कर सकते हो, ठीक है। तो पीएनजी में कन्वर्ट करने के लिए आप लोग को क्या करना होगा गाइस, गूगल में ही आप लोग को सर्च करना है बैकग्राउंड रिमूवर, ठीक है। पहले डाउनलोड कर लेना उस इमेज को, उसके बाद यहाँ पे सर्च करना आप लोग को बैकग्राउंड रिमूवर, ठीक है। रिमूव डॉट बी जी भी आप लोग सर्च कर सकते हो, लेकिन यहाँ पे मैं सर्च कर रहा हूँ बैकग्राउंड रिमूवर, ठीक है। जैसे आप लोग बैकग्राउंड रिमूवर सर्च करोगे गाइस, ठीक है, तो यहाँ पे आपके सामने पहला साइट आ जाएगा, ठीक है। एंड इस साइट में आप लोग जाके यहाँ से बैकग्राउंड रिमूव कर सकते हो इमेज का, ठीक है। एंड यहाँ पे आप लोग अपने फोटो का भी पीएनजी बना सकते हो या फिर किसी अदर चीज़ का भी पीएनजी यहाँ पे बना सकते हो गाइस, ठीक है। यानी बैकग्राउंड रिमूव कर सकते हो इस एप्लीकेशन से एंड इसका यूज आप लोग बार बार कर सकते हो गाइस, ठीक है। एंड गाइस बैकग्राउंड को रिमूव करने के बाद इसे आप लोग सेव कर लेना।
सेव कैसे करना गाइस मैं आप लोगों को बता दे रहा हूँ। नीचे पे आप लोगों को एचडी का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है, एचडी पे क्लिक करना। तो ये जो आपके सामने फायर वाला इमेज है गाइस, यहाँ पे आप लोग को लॉन्ग प्रेस करके रखना अपने फिंगर्स को, ठीक है। जैसे आप लोग प्रेस करके रखोगे तो यहाँ पे आपके सामने आ जाएगा डाउनलोड इमेज का, ठीक है। तो अब यहाँ से आप लोग इसे डाउनलोड कर सकते हो गाइस, ठीक है। सो गाइस यहाँ पे मैंने आप लोग को सिखा दिया कि आप लोग कैसे किसी भी बैकग्राउंड को इजीली रिमूव कर सकते हो, किसी भी इमोजी का आप लोग PNG कैसे बना सकते हो एंड इसका यूज आप लोग thumbnail में कैसे कर सकते हो गाइस। एंड मैं आप लोग को बता दूंगा इसके जितने भी बड़े क्रिएटर होते हैं गाइस, ठीक है, वो अपने thumbnail में जो कुछ भी यूज करते हैं वो सेम चीज़ आप लोग भी अपने thumbnail में यूज कर सकते हो। लेकिन आप लोग को वो चीज़ ढूंढने की कोई ज़रूरत नहीं है गाइस, जो भी आप लोगों को चाहिए वो चीज़ बस आप लोगों को गूगल में सर्च करना है, ठीक है। एंड सर्च करने के बाद आप लोगों को क्या डाउनलोड करना है, उसका इमेज जो भी आप लोगों को पसंद आएगा वो इमेज डाउनलोड करना है, ठीक है। लेकिन गूगल में ऐसा कई बार होता है गाइस कि बहुत सारी इमेज में क्या होता है, बहुत सारे वेबसाइट का नाम लिखा हुआ रहता है इमेज पे, आप लोग ने देखा होगा, ठीक है। तो बहुत सारी इमेज आपको डाउनलोड नहीं करनी है, ठीक है। जिस इमेज में कुछ भी नहीं लिखा होगा, एकदम फ्रेश इमेज होगा, ठीक है, एकदम प्लेन, उसी इमेज को आप लोग को डाउनलोड करना है एंड उसका बैकग्राउंड रिमूव करना है गाइस। एंड इस टाइप से आप लोग अपने thumbnail में डिफरेंट टाइप की इमोजीज को यूज़ कर सकते हो, डिफरेंट टाइप के PNG यूज़ कर सकते हो, ठीक है। बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो मुझे अभी याद नहीं आ रही है, लेकिन अगर आप लोग को अपना thumbnail एडिट करना है तो आप लोग को याद होगा, तो वो चीज़ जाके आप लोग गूगल में सर्च कर सकते हो एंड उसका बैकग्राउंड रिमूव कर सकते हो एंड अपने thumbnail में इजीली यूज़ कर सकते हो इस चीज़ का। एंड मैं आप लोग को एक चीज़ बता दूंगा इसकी गूगल में आप लोग को भंडार मिलेगा PNG का, ठीक है। बस आप लोग को सोचना है कि हम लोग क्या सर्च करें, ठीक है, अपने thumbnail में क्या यूज़ करें, तो आप लोग को वही चीज़ सोचना है एंड गूगल में सर्च करना है, ठीक है। कि आप लोग जैसे यूट्यूब पे ढूंढते रहते हो कि मटेरियल्स कहाँ से ले, ठीक है, PNGs कहाँ से डाउनलोड करें, आप लोग को इसका लिंक मिलता ही नहीं है। मैं बता दूं आप लोग को ढूंढने की कोई जरूरत नहीं है, आप लोगों के फोन में गूगल ब्राउजर है, वहीं पे सर्च करो, वहीं से इमेज डाउनलोड करो एंड उसका बैकग्राउंड रिमूव करो एंड अपने thumbnail में इजीली यूज़ करो, ठीक है। एंड आप लोगों को घंटों मेहनत करने की जरूरत नहीं है गाइस, यूट्यूब पे खोजना पड़ता है वीडियो की किसने लिंक दिया है नहीं दिया है, ठीक है। इस टाइप से हम लोग का जो टाइम है वो पूरा वेस्ट हो जाता है। तो यहाँ पे अब आप लोग का टाइम वेस्ट नहीं होगा गाइस, जो भी मैंने आप लोग को बताया वो बस आप लोग एक बार ट्राई करके देख लेना, ठीक है। एंड ये वीडियो आप लोग को पसंद आई होगी तो वीडियो को एक लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना गाइस। एंड वीडियो में कुछ भी डाउट हो तो आप लोग मुझसे कमेंट करके इजीली पूछ सकते हो। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय गाइस।